तो सभी दोस्तों का मैसरी कांत एक बार फिर से इस नए वीडियो में हादिक स्वागत करता हूँ UPP का एक्जाम लगा हुआ है B.A.D. इंटरंस एक्जाम भी लगा हुआ है S.S.C. G.D. का भी एक्जाम लगा हुआ है तो आपको हम एक कोसिस करेंगे कि आपको बहतर से बहतर हो जाना क्लास देने का प्रयास करेंगे कुछ चीजे वर्णमाला में जो हमने पढ़ाई थी वो चीजे छूट गए थी तो हम उन्ही को कबर करने का प्रयास करेंगे आज वर्णमाला की पहली क्लास होगी और इसके पहले भी हमने वीडियो बनाया है धिर सारे तो वहां से भी आप पढ़ सकते हैं सबसे पहली बात याद रखना वर्णमाला में आपको पढ़ना क्या होता है सबसे पहले यह चीज जान लीजेगा वर्णमाला में वडमाला में आपको तीन से चार चीजे आपको ध्यान रखना है आपको इस में बावन वड़ू का क्लासिफिकेशन करना ही करना है ठीक अगर आप से कोशनले पोछनध कि हाई कि ए फिर वर्ण॔ की संख्या कितनी होती है तो आपको पहला एंसर बताना है बावन होती है कितनी होती है बावन होती है ऐसे ओमन जो है लोग कहते हैं जो पुराने जमाने की लोग होते थे पूझते थे कि भाईया बताओ कासे गया तक कितने अच्छर होते हैं तो लोग 36 बताते हैं ABCD में कितने अच्छर होते हैं तो भाइया वहां 26 होते हैं लेकिन यहां ऐसा नहीं कंपटीशन में आप 52 वर्ड बताएंगे टोटल हिंदी में वर्ड माला में कितने वर्ड हैं यह पहला पॉइंट तो अब इसमें आपको दो-तीन कोशन आएंगे आपके पूछा जाएगा कि भाइया वर्ड किसे कहते हैं सबसे पहला कोशन तो बनेगा वर्ड किसे कहते हैं वर्ड के बाद आएगा कि भाइया शब्द किसे कहते हैं यह प्रशन आएगा इसके बाद आएगा वर्ड किसे कहते हैं फिर सब्द किसे कहते हैं फिर इसके बाद वाक कि किसे कहते हैं यह भ के बारे में बहुत धेर सारी बाते हैं बहुत हमने डिटेल से पढ़ाएंगे आपको हम यहां पर तो यह सारे पॉइंटों पर चर्चा करेंगे वर्ण माला में अगर हमने बताया कि अगर बावन वर्ण की बात होती है तो सबसे पहले चर्चा होगी कि भाया वर्ण किसे कहते ठीक है, वर्ड या अच्छर किसे कहते हैं, सबसे पहला पॉइंट आता है, वर्ड या अच्छर किसे कहते हैं तो आप इसकी definition क्या पढ़ोगे, इसकी definition क्या बताओगे, ये question पूछा जाता है कि वर्ड किसे कहिते हैं तो आप इसे कह सकते हो कि भाईया भासा की भासा की सबसे क्या बताओगे भासा की सबसे छोटी इकाई भासा की सबसे छोटी इकाई को हम क्या कहेंगे हम भाईया वर्ड कहेंगे या कहते हैं भासा की सबसे छोटी इकाई को वन कहते हैं इधर देखो भासा की सबसे छोटी इकाई यहाँ पर यह point counts आ गया छोटी इकाई पूछा जाएगा वन किसे कहते हैं तो भासा की सबसे छोटी इकाई जो science के बच्चे होते हैं उनको यह पढ़ाया जाता कि इसका मतलब ये हो गया भासा, ठीक, भासा किससे मिलकर बनेगी? भासा वाक किसे मिलकर बनेगी वाक किसे मिलकर बनेगा वाक किस शब्द से मिलकर बनेगा और सब्द किसे मिलकर बनेगा सब्द भाया आपका वर्ण से मिलकर बनेगा देखो इधर पहले समझ लो इधर इधर हमारी बास समझ लो बाद में लिखो भासा की देखो सबसे छोटी काई वर्ण है की नहीं भासा और सबसे छोटी काई इसकी वर्ण है इसका मतलब यह हुआ वर्ण से ही सब्द का निर्मार हुआ वर्ण से ही सब्द का निर्मार सब्द से ही वाक्य का निर्मार और वाकिसे ही किसका निर्मार हुआ, भासा का, बात क्लियर हुई, वर्ण से किसका निर्मार हुआ, शब्द का, इसका मतलब यहां पर एक पॉइंट ये कह सकते हो, कि वर्ण को सार्थक समूह में रख दो, वर्ण का मतलब एक अक्छर, वर्ण का मतलब का, वर्ण का मतलब मा, वर्ण का मतलब ल, और इसको जोड़ दो, और एक क्या कर दो, समू में रख दो इसको, तो का मा ल, क्या बन गया, इसका मतलब ये बन गया, एक शब्द बन गया, और इसका मतलब क्या है भाई, इसका मतलब पुस्प, क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये पुस्प हो ग गया तो यह क्या है आपका यह एक कमल आपका क्या बन गया सब्द बन गया तो आप यह कह सकते हो कि वर्ण का सार्थक समू क्या कहलाता है शब्द कहलाता है बात क्लियर अच्छा इधार देखो पहले वर्ण का सार्थक समू शब्द कहलाता है और सब्द का सार्थक समू यहां पर लिख सकते हो सार्थक समुः लिख सकते हो तो कई सब्डों को सार्थक समुः में रखोगे तो वह सेंटेजए आपको क्या बन जाएगा वाक्य बन जाएगा, बात क्लियर हुई, ठीक, अब देखो इधर, जब कई वाक्यों को सार्थक समू में रखोगे, किस में रखोगे, सार्थक समू में रखोगे, तो भाया वो क्या बन जाएगी, आपकी भासा बन जाएगी, इधा ध्यान से समझो फिर से, वर्ण को क्रम में रखोगे, कई वर्णों को मिलाओगे तो सब्द बन जाएगा, कई सब्दों को मिलाओगे, तो वाक्य बन जाएगा और कई वाक्यों को मिलाओगे तो आपकी language बन जाएगी, भासा बन जाएगी तो वर्ण की परिभासा क्या है? वर्ण की दो परिभासा है बहासा की सबसे छोटी इकाई क्योंकि इस से सब्द बनेगा सब्द से वाक के बनेगा वाक के से क्या बनेगा बहासा बनेगी इतनी बात क्लियर हो गई बहासा की सबसे छोटी इकाई इतनी बात क्लियर अच्छा बहासा किसे मिलकर बनी है वा किसे मिलकर बनी, भासा किसे मिलकर बनी, वा किसे मिलकर बनी, अच्छा वा किसे मिलकर बना है, शब्द से मिलकर बना है, और सब्द किसे मिलकर बना है, वर्ण से मिलकर बना है, तो आप यहां पर परिभासा याद नहीं करना है, आपको जैसे पूछा रहा है, भासा किसे कह लेकिन इतना आपको याद रखना है वाग के कैसा होना चाहिए सार्थक होना चाहिए वाग के का अर्थ होना चाहिए हम यह से कही दे कि गाये को काटकर मूली खिलाओ गाये को काट कर मूली खिलाओ क्या ये वाक के सही है बताओ गलत है न वाक के तो ये वाक के कहा हुआ फिर इसलिए क्या लिखा हुआ है सार्थक, अर्थ के साथ होना चाहिए उसका कोई अर्थ हो जैसे वन है, वन को सार्थक क्रम में रखो सार्थक समूह में रखो वर्ण को आप देखो जैसे का मल लिखा आपने लेकिन अगर इसे को लकम कर दे बताओ भाई क्या ये तीन वर्ण नहीं रखे हैं लेकिन क्या इसका कोई अर्थ है नहीं अर्थ तो क्या ये सब्द हुआ भाई तो ये फिर सब्द नहीं हुआ ऐसे क्रम में रखो कि उसका सार्थक हो सार्थक का मतलब अर्थ हो अर्थ सही तो निकले उसका कोई भी समू तभी वो क्या होगा? वो तभी आपका शब्द होगा अब जब आपका सब्द सही है तो जब सब्दों को सार्थक समू में रख दोगे तो आपका वाक्य बन जाएगा और वाक्य की जब आपका सही है तो वाक्य को कई कई वाक्यों को मिला दोगे तो क्या बन जाएगी भासा बन जाएगी तो बात क्लियर हुई अगर आपसे सब्द की परिभासा पूछी जाए तो वर्ण का ऐसा समू जिससे उसका अर्थ निकले परिभासा लिखो, लिखो, सब्द की परिभासा लिखो, सब्द की परिभासा लिखो यहां पर वर्ण की परिभासा क्या लिखोगे यहां पर, लिखोगे भासा की, भासा की कैसी इकाई सबसे छोटी इकाई भासा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है वर्ण कहलाती है शब्द की परिभासा क्या होगी इधर देखिए शब्द की परिभासा होगी आप क्या लिख सकते हो वर्णों का यहाँ पर क्या लिखोगे वर्णों का सार्थक वर्णो का सार्थक समूं वर्णो का क्या भाई सार्थक समूं क्या कहलता है वर्णो का सार्थक समूं आपका क्या कहलाएगा शब्द कहलाएगा वाकी क्या होगा वाकी की परिवासा क्या होगी शब्दो का सार्थक समूं यहाँ पर होगा सब्दों का कैसा समूं सार्थक सार् प्रदान का एक माध्यम है विचारों के आदान प्रदान का एक माध्यम होता है जिसको हम क्या कर सकते हैं जिसको भाया हम अपने संकेत के माध्यम से ठीक है जिसको हम बोल करके हम अपने विचारों को कम्यूकेशन अपने विचारों को हम प्रकट करते हैं दूसरे के सामने वि से लिख सकते हैं भासा किसे कहेंगे तो विचारों का हम आदान प्रदान आदान और प्रदान आदान प्रदान वो सांकेतिक भी हो सकता है मौखिक भी हो सकता है ठीक भासा का मतलब विचारों का आदान भासा कभी हमको समझ में आगी जब हम अपनी वारी से बोलेंगे कुछ और सामने वाला उसको समझेगा विचारों का आदान प्रदान और जिसको हम संकेत के माधम से भी बता सकते हैं जिसको हम लिखकर भी बता सकते हैं उसे हम भासा कहेंगे विचारों का आदान प्रदान क्या होगा ये हो गई भासा लेकिन यहाँ पर जब बात आएगी किसकी बात आएगी वर्ण माला की ठीक अब वर्ण माला की definition पूछी जाती है वर्ण माला तो वर्णो का क्रम बद्ध समू वर्णो का क्रम बद्ध समू वर्ण माला कहलाता है यह चीज़ याद रखेंगे यहाँ पर लिखेंगे वर्णो क वर्णो का क्रम बद्ध समू वर्णो का क्रम बद्ध समू भी या वर्णमाला कहलाता है वर्णो का सार्थक या क्रम बद्ध समू आप क्रम बद्ध समू कह सकते हैं वर्णो का क्रम बद्ध समू वर्णमाला कहलाता है यह कोशन आता है ठीक है अच्छा इतनी बात तो क्लियर ह हो गई इसको उटा दे ठीक है यहां से अब बात आती है कि भाई वर्ण माला का वर्गी करन कैसे किया जाए स्वर कैसे पढ़े जाए वेंजन कैसे पढ़े जाए तो इसका जो है एक एक हम वर्गी करन कर रहे हैं द्यान से देखेगा अगर आप से पूछा जाए कोशन देखे कहां से कितने बनेंगे अब यहां पर होगा वर्ण यहां पर वर्ण की बात होगी तो अगर आप से पूछा जाए कि हिंदी में त्यान से सुनना हिंदी में मूल वर्णों की संख्या कितनी होती है मूल वर्णों की मूल वर्णों की संख्या आप से पूछता है यह बहुत बार कोशन पूछा गया है मूल वर्णों की संख्या कितनी हमने बताई आपको ट्वंटी स्वारी 52 होते हैं टोटल हिंदी में कितने वर्ण होते हैं 52 होते हैं देखो कौन कौन से हैं नमबर एक सबसे पहले आपको क्या मिलेंगे भाया स्वर मिलेंगे स्वर की संख्या कितनी मिलेगी ग्यारा बावनवर्ड अकाउंटिंग करना, नमबर दो, दूसरे नमबर पर आपको मिलेंगे क्या, वेंजन मिलेंगे, वेंजन की संख्या कितनी होती है, 33 होती है, ठीक, नमबर तीन, तीसरे नमबर पर आपको मिलेगा, अयोग वाह, अयोग वाह की संख्या कितनी होती है, तो अयोग वाकी संख्या दो होती है ठीक नंबर चार चौथे नंबर पर आपको मेलेगा उत्छिप्त वेंजन कैसे वेंजन मिलेंगे उत्छिप्त वेंजन मिल जाएगा आपको चौथे नंबर पर ठीक और पांचवे नंबर पर मिल जाएगा आपको संयुक्त संयुक्त वेंजन ठीक है संयूक्त विंजन उच्छिप्त विंजन की संख्या दो है और संयूक्त विंजन की संख्या भी दो है काउंटिंग कर लो भी या इधर देखो 11, 33, 44, 44, 44, 42, 48, 48, 4 संयूक्त विंजन की संख्या 4 होती है ठीक संयूक्त विंजन की संख्या 4 तोटल कितने हो जाएंगे आपके 52 वर्ड हो जाएंगे यहां पर चार लिखनेजिएगा इनकी संख्या चार हो गई इतनी बात क्लियर ठीक अब देखो 52 वर्ड हो गए कि नहीं हो गए पूरे अब इन 52 वर्डों में आपको इनके बारे में पढ़ना है पूरा पेपर में आता ग्यारही होती है, वेंजन की संख्या कितनी होती है, तेतिस होती है, अयोगवा की संख्या, इसको बताएंगे अयोगवा क्यों कहा जाता है, उच्छिप्त वेंजन की संख्या कितनी होती है, दूई होती है, और संख्यों की संख्या चार होती है, यह आउमन जादा तर किताब में NCRT अब उठाग देखेंगे तो आपको यही पैटर मिलेगा इसी पैटर में सबको वनमाला पढ़ने भी चाहिए किताबों में थोड़ा सा डिफरेंट है कहीं पहीं पर सोरों की संक्या 10 दिया है कहीं कहीं पर 13 दिया है मेंजन की संक्या कहीं 47 दिया है कहीं 49 दिया है कोई भी फॉर्मेट आप चुन लीजिए यह क्लासिफिकेशन आपको ज्यादा तर मिलता है अब देखो यहां पर हम पढ़ेंगे स्वर से इंग्लिस में क्या बोलते हैं स्वर को इंग्लिस में स्वर को बोलते हैं वावल इंग्लिस में तो भाईया 5 होते हैं हा ना संसकत मे कितने होते हैं नाइन होते हैं हिंदी में कितने होते हैं 11 होते हैं कभी कभी पूछ लिया जाता है कि हिंदी में ऐसे पूछ लिया जाता है कि अच्छा बताओ कूल स्वर कितने होते हैं यह बहुत कम कोश्चन आता है कि कूल स्वर कितने होते हैं तो संख्या कभी कभी 13 लग आपको पता होने चाहिए वावल पता होने चाहिए अब जैसे एक है आपका आ दूसरा है आपका बड़ा आ फिर कौन सा है ए ठिक फिर कौन सा है आपका ओ और ओ ठिक फिर कौन सा है आपका री फिर आपका आई आई फिर आउ और फिर आउ ये हो गए आपके ग्यारा स्वर एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ये ग्यारा स्वर आपको इसी सीरियल से याद करना है, रट लेना है बात के लिएर? अब इधर देखो ये जो ग्यारा स्वर है न, इन ग्यारा स्वरों को हम तीन भागों में भैया डिवाइड करके पढ़ो कितने भागों में पढ़ोगे? तीन भागों में पढ़ोगे पहले इधर देखो, नोट करने के पहले इधर पहले समझ लो, समझना ज़्यादा जरूरी है ग्यारा स्वरों को हम कितने भागों में डिवाइट करके पढ़ रहे हैं तीन भागों में पढ़ रहे हैं जो हम पढ़ा रहे हैं आप उसको पढ़िएगा जहां से कोशन बनते हैं पेपर में तीन भागों में पढ़ेंगे अच्छा तीन भाग इधार हम लिखे दे रहे हैं स स्वर के तीन भाग ठीक स्वर के हम तीन भाग करेंगे जो ग्यारा स्वर हैं ग्यारा स्वर को तीन भागों में अगर डिवाइड करोगे तो नंबर एक पर आप क्या पढ़ोगे हरस्वर पढ़ोगे हरस्वर पढ़ोगे नंबर एक दूसे नंबर पर पढ़ोगे आप यर हुजी क्या क्या पढ़ोगे हरत्ज स्वार पढ़ोगे दीर पढ़ोगे और क्या पढ़ोगे सहीं जोulu गियारा स्वर probण हुआ ऩजा clicking किदनी कि और ₂100 list 2 पर घ्यार स्वर में की सेंख्या ठीक है, बात क्लियर हो गई, तो हरस्य की संख्या चार, दीर्ग की संख्या तीन, और सैयुक्त की संख्या कितनी हो गई, सैयुक्त की संख्या आपकी चार हो गई, नोट कर लो इसको जरा, और ये आपके ग्यारा स्वर यहां पर लिखे हुए हैं, ठीक, ग्यारा स्वर आपके यहाँ पर यह जो दिख रहे हैं इन्ही को हम क्या करेंगे इन्ही को हम तीन भागों में यहाँ पर डिवाइट करके पढ़ेंगे ग्यारा सुरों को ठीक है इतनी बात क्लियर अब देखो इसको पूरा यह तीम जहाम यहाँ से हम पूरा हटाते हैं पहले हमको इतना सिर्फ पढ़ना ही ग्यारा सुर हमने यहाँ पर लिखे दिये थे और कैसे पढ़ना है इसको ध्यान से देखो एक एक पॉइंट देखो इतना पढ़ाएंगे कि आज तक जो है कभी किसी किताब में भी नहीं लिखा होगा ध्यान से देखो नमबर एक सबसे पहले क्या है सबसे पहले है आपका नमबर एक पर वहाँ लिखा हुआ है हरसुस्वर क्या लिखा हुआ है हरसुस्वर लिखा हुआ है ना हरसुस्वर लिखा हुआ हरसुस्वर नमबर एक इसकी संख्या कितनी है वहाँ पर लिखी है चार आखिर हरसु स्वर को हरसु स्वर क्यों कहा गया यहाँ पर हरसु का मतलब क्या होता है हरसु का मतलब होता है छोटा हरसु का मतलब होता है कम हरसु का मतलब होता है लगो ठीक है छोटा लगो अब हरसु का मतलब होता है कि आप shortcut में देखो कि ऐसे स्वर ध्यान से देखना उन्ही में 11 स्वर में ऐसे स्वर 11 स्वर में जिनके उचारण में जिनके क्या है? जिनके उचारण में क्या हो? जिनके उचारण में क्या हो? लगुता हो जिनके उचारण में लगुता हो लगुता का मतलब जिनके बोलने में कम समय लगे उनको कहेंगे हरस्षवर मतलब जैसे कह दिया जाए अब देखो जैसे कौण से स्वर हैं आपके एक छोटा आ है, ठीक, एक छोटी ई है एक छोटा ओ है, और एक आपका क्या है री है ये चार ऐसे स्वर हैं जिनके उच्चारण में कम समय लगता है ठीक है ऐसे सवर है इनके उच्चारण में कम समय लगता है देखो अ-e-o-d इस छोटे वाले सवर है अब देखो इनही को हम कई सवरों के نام से जानते हैं इनको हम भाईया मूल सवर के नام से भी जानते हैं किसके नाम से जानते हैं मूल स्वर के नाम से जानते हैं ठीक इधा देखो पहले आ ई उरी लिखने का पूरा मौका देंगे आ ई उरी इनही को मूल स्वर के नाम से जानते हैं अब देखो कोशन पूछा जाए कि मूल स्वर कितने हैं एक दो तीन चार कोशन बना मूल स्वर की स लिखा होगा देखो सबसे पहले वाले पेज में हिंदी में मूझ वर्डों की संख्या कितनी रावन है है कि नहीं एetu लिखा कि कि लिखा है इसे बावन लिखा मूझ वर्ड तो मूझ वर्ड जब भी पूछे जाएं तो बावन बताना है आपको लेकिन जब मूल स्वर पूछे जाएं, तो चार बताना है, यही कोशन बनते हैं, अब अगर हम रिपीट करवाएं, स्वर की संख्या कितनी होती हैं, ग्यारा होती है, वेंजन की संख्या कितनी होती हैं, तेतिस होती है, आयोगवा की संख्या कितनी होती हैं, दो होती है, उच्छिप प्रकार के हैं, तीन प्रकार के, या तीन भागों में हम उनको सामानिता वर्गी करते हैं, तीन प्रकार से डिवाइग करते हैं, यहां पर संयुक्त स्वर आप पढ़ना है आपको, हरस्वर, दीर्ग स्वर और संयुक्त स्वर, आपको यहां पर, जो किताब अगर आप देखो टोटल 4, 3, 7, 4 is 11 11 स्वरों को कितने भागों में डिवाइट किया? 3 भागों में बात कलियर? जिसमें से हरस्व की संख्या 4 अब हरस्व को हम इसका जो ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में लगता हो जिनके उच्चारण में कम समय लगे उनको हरस्वर कहते हैं बात क्लियर? अब देखो इधर पहले समझ लो आ, इ, उ, र, इ, को हम मूल्वर कहते हैं मूल्वर इसलिए कहते हैं क्योंकि इनहीं से और स्वर बनेंगे अगर आप इसको इसको जोड़ देंगे तो एक नया स्वर बन जाएगा इसको इसको जोड़ देंगे तो एक नया स्वर बन जाएगा इसको इसको जोड़ेंगे तो एक नया स्वर बनेगा तो मूल्वर का मतलब क्या होता? जड़ होता है जिनसे और चीजों का निर्माड हो बात क्लियर है? तो इनहीं को मूल्वर अब देखो मूसर इन्ही को कहेंगे अब उचारण में क्या है लगुता है उचारण में कम समय लगा तो इन्ही को हम क्या कहेंगे इन्ही को हम लगुसर भी कहेंगे कहेंगे उचारण में कम समय लगा इसलिए इनको हम क्या कहेंगे अल्प स्वर भी कहेंगे क्या कहेंगे अल्प स्वर भी कहेंगे ठीक उचारण में सिर्फ एक ही मात्रा का बोध हो रहा है इसलिए भाईया इनको हम क्या कहेंगे इसलिए इनको हम एक मात्रिक भी कहेंगे एक मात्रिक स्वर भी कहेंगे और इनको छोटे स्वर के नाम से भी आप जान सकते हैं किस नाम से छोटे स्वर तो आप से पूछा जाए भाईया छोटे स्वर कितने है चार एक मात्रिक स्वर कितने है चार अल्प स्वर कितने है चार लगु स्वर कितने है चार मूल स्वर कितने है चार हरस्वर कितने है चार अब question चाहे जाए इसे आ जाए ठीक तो संख्या कितनी होगी चार नमबर दो देखो दूसरे नमबर पर देखो अब दूसरे नमबर पर कौन से थे दीर्ग स्वर ठीक दीर्ग स्वर इनकी संख्या कितनी है संख्या इनकी तीन है संख्या कितनी तीन कौन कौन से है बड़ा और कौन सी है बड़ी ई और कौन सी है बड़ा उ ये संख्या हो गई भाई तीन ठीक बड़ी बात क्लियर इदा ध्यान से देखो ये बड़ा बड़ी बड़ा उ बात क्लियर हो गई ठीक अब देखो आ ई उ डी बड़ा बड़ी बड तो गए साथ ठीक नोट कर लो वह बाद में नोट करते रहना कोई दिक्कत नहीं है आई उरी तो जो लोग जीडी की तयारी कर रहे हैं जोट जाएं पूरी तरीके से बेतर तरीके से हम आपको तयारी करवा देंगे इसमें कोई दो राहे नहीं है और कोसिस करेंगे कि आपका स्लेबर जो है कबर करने का हम पूरा प्रयास करेंगे और सारी क्लासे कांटिन्यू अब लगातार हो जाएंगी उसमें कोई दिक्कत नहीं जीडी में हिंदी में सिर्फ आपको दो चीजें का ध्यान रखना है जो सबसे महातुपूर्ट टॉपिक है एक सबसे पहला पॉइंट तो पत्र लेखन याद रखना है आता ही आता है ठीक है पत्र लेखन आएगा और जो दूसरा टॉपिक है वो ट्रॉन्सलेशन आएगा इंग्लिस में हिंदी का वाक्य दिया रहेगा और इंग्लिस में translation करना रहेगा फिलाल इतना दो काम करने बाकी हिंदी पूरी सेम टू सेम वैसे ही है 14-15 टॉपिक है 20 नंबर के हंदी आनी है कोई दिक्कत नहीं दीर्गस्वर को दीर्गस्वर हम इसलिए कहते हैं उच्चारण में अच्छा हमने बताए ना कि भैया ऐसे स्वर ऐसे स्वर जिनके किसमें उच्चारण में जिनके उच्चारण में क्या हो उचारण में क्या हो भई, दीरगता हो, उचारण में दीरगता हो, उनको हम क्या कहेंगे, दीरगता कहेंगे, बात क्लियर, उचारण में दीरगता तो दीरगता, उचारण में लगता तो लगुसवर, ठिक, अच्छा देखो, अब जो दीरगता हैं, हम इनको गुरुसवर भी कहते हैं इनको हम क्या कहते हैं गुरु स्वर्भी कहते हैं और इनही को हम मूल दीर्ग स्वर्भी कहते हैं मूल दीर्ग स्वर्भी कहते हैं ठिक इधर देखो अब इधर ध्यान से देखो ये वाला पॉइंट सबसे महत्वपूर है मूल दीरगस्वर क्यों कहा गया इसको दीरगस्वर क्यों कहा गया अब देखो ध्यान से हमने कहा कि इनको मूल स्वर कहते है अगर दो आ को मिला दिया जाए ध्यान से देखो बड़ा बड़ी बड़ा हो है एक मूल दीरगस्वर और एक मूल दीर्ग स्वर को मिला दिया गया दो मूल दीर्ग हो गया जब दो आ को मिलाया गया तो एक क्या बन गया बड़ा आ बन गया ठिक हमने कहाता ना इनसे अन्य स्वरो का निर्मार हो सकता है अगर हम एक ई और एक ई को मिला देंगे तो क्या बन जाएगी, एक बड़ी इ बन जाएगी, ठीक, एक उ और एक उ को मिला देंगे, तो ये क्या बन जाएगा, एक बड़ा उ बन जाएगा, ये अब क्या हुए, ये किस स्वर से बने हैं, ये देखो ये मूल स्वरों से बने हैं, मूल स्वरों से बने की नहीं बने, त लेकिन दीर्ग बन गया न तो is लिए इनको मूल दीर्गासVer कहा गया संख्या कितनी है तीन ठीक अच्छा देखू ये भी समानसवर्ज है ये भी समानस्वर है, ये भी समानस्वर है, दो समानस्वर है ना, ये भी दो समानस्वर है ना, तो इसलिए इनको हम एक नाम देंगे, सजाती स्वर, क्या नाम देंगे, सजाती स्वर नाम देंगे, कैसा नाम देंगे, सजाती स्वर, अगर आपसे पूछा जाए गुरु स्वर की संख्या कितनी है तो तीन मूल दीर स्वर की संख्या कितनी है तीन सजाती स्वर की संख्या कितनी है तीन है बात क्लियर अब देखो ग्यारा स्वर में इत्ते निकाल दिये इत्ते निकाल दिये अब बच्चे कौन से आपके नंबर तीन पर बच्चे आपके जो कौन से थे संयुक्त स्वर बच्चे संयुक्त स्वर ठिक संयुक्त स्वर इनकी संख्या चार है कौन कौन से है ए हो गया ठिक अगला कौन सा है आई है फिर कौन सा है ओ है और कौन सा है आपका आउ है यही तो चाल लाश्ट में बच्चे हाना आ आ देखो आ आ इ उ री री हो गया लाश्ट में कौन सा बच्चा है ए आई ओ आउ यही ग्यारा सोर थे इनको संयुक्त स्वर इसलिए कहा गया क्योंकि यह दो सवरों की योग से मिलकर बनते हैं यह भी दो सवरों की योग से मिलकर बने है लेकिन इसमे और इसमे अंतर देखो यह दो सवरों की योग से मिलकर बना है यह भी दो सवरों की योग से मिलकर बना है लेकिन अंतर क्या है एक A और एक A का योग किया तो ये बना एक E और एक E का योग किया तो ये बना एक U और एक U का योग किया तो ये बना लेकिन अगर A और E को मिला देंगे तो भी ये बन जाएगा इसका मतलब A प्लस E बराबर क्या होगा A होगा इसा देखो ये कैसे बनेगा A प्लस U को ठीक नहीं ये A प्लस A होगा A प्लस A से बनेगा ये A प्लस A से बनाओ ठीक ये कैसे बनेगा A प्लस U से बनेगा और ये बनेगा A प्लस O से बनेगा ये सिस्टम है तो अब देखो क्योंकि अब यहाँ पर क्या है A plus E अलग-अलग स्वर है तो इनके कई नाम है इनके हम इसको क्या कह सकते हैं पहली बात तो सैयुक्त स्वर कह सकते है ठीक इदा देखो A plus E सैयुक्त स्वर है लेकिन दो अलग-अलग स्वरों की योग से मिलकर बने हैं न इसलिए इनको हम क्या कह सकते हैं वी जाती स्वर कह सकते हैं वी जाती स्वर या अलग अलग स्वर जो दो अलग प्रजातियों से मिलकर बनते हैं इसलिए इनको हम क्या कह सकते हैं संकर स्वर भी कह सकते हैं अच्छा दू मात्री की यह भी हैं देखो दो मात्रा से यह भी मिलकर बने ही ये भी मिलकर बने हैं दो मात्र से इतनी बात क्लियर हो गई ठीक तो आपको इतना ध्यान रखना पड़ेगा स्वरों में ठीक है स्वर के बारे में फिलहाल इतना ही आता है और अगली क्लास कांटीन्यू कल करेंगे तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दो बिलता रहे बेटना तरीक है